नमस्कार। वर्तमान के दौर में, प्रेजेंट टाइम में बिजनेस को कैसे चलाएं, पल पल आजकल नया अपडेट आ रहा है, नए नए प्रोडक्ट मार्केट में आ रहे हैं, नए नए सेगमेंट मार्केट में आ रहे हैं, नए नए स्टार्टअप मार्केट में आ रहे हैं। अपने आप को मार्केट में कैसे स्थापित करें इस बदलते दौर में, इस पल पल बदलते दौर में अपने आप को मार्केट में कैसे स्थिर रखें और अपने बिजनेस को कैसे अच्छी तरह चलाएं। ये चार सिद्धांत हैं आज के बदलावों के दौर में अपने बिजनेस को कैसे चलाएं। सबसे पहले ध्यान रखना कि अपने आसपास देश दुनिया से अपडेट रहें। अगर आप अपने बिजनेस को पुराने तरीके से चलाओगे, जिस तरीके से चला रहे हो उसी तरीके से चलाओगे तो आप पीछे रह जाओगे। ये दुनिया पल पल बदल रही है, आपके आसपास का माहौल पल पल बदल रहा है, आपको उसके अनुसार चलना होगा, आपको उसके अनुसार ढलना होगा। जो चीज बदल रही है उस चीज को आपको अपने बिजनेस में लागू करना होगा, तभी आपका बिजनेस स्टेबल हो पाएगा, तभी आप मार्केट में टिक पाओगे। वरना अगर आप पुराने डर्रे से अपना बिजनेस चलाओगे तो आपका बिजनेस वर्तमान के दौर में नहीं चलेगा। जैसे दुनिया बदल रही है वैसे आपको बदलना होगा और आपके बिजनेस को बदलना होगा। अपने आसपास देश दुनिया में क्या अपडेट हो रहा है यह आपको जानना होगा, तभी आप अपने बिजनेस को सही तरीके से चला पाओगे। सेकंड, लॉन्ग टर्म गोल बनाना। ध्यान रखना, आजकल की नई पीढ़ी क्या करती है, आजकल जो नए नए स्टार्टअप मार्केट में क्या आते हैं, उनके अंदर पेशेंस नहीं होता है, उनके अंदर धैर्य नहीं होता। वो जल्दी से जल्दी अपना गोल अचीव करना चाहते हैं, रातों रात बड़ा बिजनेसमैन बनना चाहते हैं, रातों रात प्रसिद्ध होना चाहते हैं। ध्यान रखना, कोई भी बिजनेस हो या फिर कोई भी आपका लक्ष्य हो, रातों रात नहीं पाया जाता। आपने कोई भी टारगेट लिया है तो उसका लॉन्ग टर्म टारगेट लें, धैर्य रखें, पेशेंस रखें और निरंतरता, कंसिस्टेंसी के साथ में अपने गोल के लिए मेहनत करते रहें, अपने गोल को अचीव करने के लिए कोशिश करते रहें। अगर आप भी ख्वाबों ही ख्वाबों में देखोगे यार मैं रातों रात सक्सेस हो जाऊं, मैं एक रात में फेमस हो जाऊं, मैं एक रात में बहुत बड़ा बिजनेसमैन बन जाऊं, तो ऐसा इम्पॉसिबल है आपके लिए। बड़े बड़े बिजनेसमैन देखे होंगे जो पंद्रह पंद्रह बीस बीस साल से मेहनत कर रहे हैं और आज वो इस स्थिति पे आए हैं, आज वो टॉप लेवल पर आए हैं। कैसे? उनकी मेहनत, धैर्य और लगन से। तो आपको शॉर्ट टर्म गोल नहीं लेना होगा, आपको लॉन्ग टर्म गोल लेना होगा। जब आप लॉन्ग टर्म का गोल लोगे, पेशेंस रखोगे, धैर्य रखोगे, तभी आप अपने बिजनेस में सक्सेस हो पाओगे। थर्ड सिद्धांत, कैश रिजर्व रखना। आजकल के अधिकतर स्टार्टअप क्या करते हैं, स्टार्टअप तो स्टार्ट कर देते हैं, बड़े बड़े इन्वेस्टर से फंडिंग ले लेते हैं, लेकिन कैश रिजर्व नहीं रखते हैं, बचत नहीं रखते, सेविंग नहीं रख सकते। पता है आपको, अभी हाल ही में कोरोना आया था दो साल पहले, कोरोना में अच्छे अच्छे स्टार्टअप खत्म हो गए।
शिखर पे थे, शून्य पे आ गए। कैसे? कैसे? क्योंकि कोरोना में जब चारों तरफ से पेंडेमिक आया तो लोग जिनके पास कैश रिजर्व था ना, वो मार्केट में स्टेबल रह पाए। जिनके पास कैश रिजर्व नहीं था, सेविंग नहीं थी, वो मार्केट में स्टेबल नहीं रह पाए और अपना बिजनेस को नुकसान उठा के उनको घर जाना पड़ा। इसलिए अपने बिजनेस में कैश रिजर्व, सेविंग अवश्य रखें। ध्यान रखना, समय एक जैसा नहीं होता है। कभी समय ऐसा भी आता है कि हो सकता है कि परिस्थितियां आपके नियंत्रण में न हो। कोरोना क्या था? प्रकृति का प्रकोप था। आप बिल्कुल सब कुछ सही कर रहे थे, आप मेहनत, लगन, धैर्य से चल रहे थे, लेकिन प्रकृति का प्रकोप था। अगर आपके पास कैश रिजर्व होता, आपके पास सेविंग होती अपने बिजनेस को दो साल नुकसान में चलाने की, तो आप मार्केट में स्टेबल हो पाते, आप मार्केट में स्थिर हो पाते। लेकिन क्या आपके पास तो कैश रिजर्व नहीं था, तो आपको नुकसान उठाना। बिजनेस को चलाने के लिए सबसे पहले आपको कैश रिजर्व होना चाहिए, सेविंग होना चाहिए कि साल दो साल मुझे नुकसान उठाना पड़े फिर भी मैं नुकसान झेल लूंगा। इसलिए बिजनेस का सबसे बड़ा सिद्धांत यह कि कैश रिजर्व रखे, सेविंग रखे, क्या पता कब कौन सी परिस्थिति आ जाए तो वो सेविंग आपके लिए काम आए। फोर्थ सिद्धांत, कस्टमर फीडबैक। बिजनेस में कस्टमर आपके लिए राजा है और आप उसकी प्रजा हो, ध्यान रखना। बिजनेस का मेन रूल यही कहता है, कस्टमर आपकी राजा और आप प्रजा हो। जैसा आपको कस्टमर कहे वैसा आपको करना, जैसा प्रोडक्ट कस्टमर चाहे वैसा प्रोडक्ट कस्टमर को आपको प्रोवाइड करवाना होगा। ये बात आपने कर ली ना तो आपका प्रोडक्ट कहीं नहीं रुकेगा, दौड़ेगा रॉकेट की तरह। कस्टमर से टचिंग रखो, एक गुड फीलिंग रखो कि कस्टमर आपसे क्या चाहता है। कस्टमर तो चाहता है, कस्टमर जो वांट्स आपसे चाहता है उसकी फुलफिल कर दीजिए। बस कस्टमर की फीडबैक लेते रहे, आगे बढ़ते रहे। अगर आप कस्टमर की फीडबैक बराबर लेते रहेंगे तो आप कहीं नहीं रुकेंगे। तो प्रेजेंट टाइम में अगर आपको बिजनेस में सक्सेस होना है ना, तो ये चार सिद्धांत तो आपको जरूर फॉलो करने होंगे। अपने आसपास देश दुनिया से अपडेट रहें, अपने गोल को लॉन्ग टर्म बनाएं, शॉर्ट टर्म में कोई गोल ना बनाएं। कैश रिजर्व रखें, सेविंग रखें, बचत रखें, क्या पता कब कौन सी परिस्थिति आ जाए तो आपके बिजनेस के लिए काम आए। कस्टमर फीडबैक, जब तक आप कस्टमर का फीडबैक नहीं लोगे, कस्टमर आपसे क्या नहीं क्या नहीं चाहता है, अगर ये आप नहीं जानोगे तो आप अपने प्रोडक्ट को कैसे बेहतर बनाओगे। तो कस्टमर फीडबैक बहुत ज़रूरी है। तो ये चार सिद्धांत अभी प्रेजेंट वर्तमान के दौर में आपके बिजनेस के लिए बहुत काम आएंगे।